नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pathfinder पर। तो दोस्तों, public accounts committee के 100 वर्ष हो रहे हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार आप इसको अच्छे से जानें prelims के लिए भी और आने वाले मेंस के लिए भी। तो आप देख सकते हैं इसको काफी ज्यादा न्यूज में कवर किया जा रहा है, इवेंट भी मार्क किया गया है, 100 साल pac के हुए हैं, इसको सेलिब्रेट भी किया जा रहा है। तो यहाँ पर बहुत जरूरी है आप pac को अच्छे से समझें, उसके बारे में जानें, क्या इसकी फंक्शनिंग है, क्या इसमें लूपहोल्स हैं, क्या वीकनेस है, सब कुछ आपको मालूम होनी चाहिए। तो आज की इस क्लास में इसी पर हम चर्चा करेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस बार के prelims as well as mains के लिए। तो इससे पहले आगे बढ़े, आपके सामने एक सवाल है pac के बारे में, चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, तो आपसे पूछा जा रहा है कौन सा सही है, तो आप इसको जरूर अगर मालूम है तो अभी बता सकते हैं, नहीं तो क्लास के बाद I am pretty sure आप बता पाएंगे। तो दोस्तों मेरा नाम Kinjal Choudhary है, आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ आपको कहना चाहूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, तो अगर आपको सब्सक्रिप्शन रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो वो आप वहां पर पोस्ट कर सकते हैं और उसके बाद मैं आपसे जरूर जुड़ना चाहूंगा और आपके मन में जो भी क्वेरी है उसको दूर करने की प्रयास एंड आपके जो भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने की प्रयास रहेगी। तो दोस्तों पब्लिक अकाउंट committee देखें तो ये ओल्डेस्ट पार्लियामेंट्री committee है। 1921 में मॉन्टैग क्लिम्सफोर्ड रिफॉर्म्स के बाद government of india act 1919 के द्वारा इसकी स्थापना होती है। तो इसका पर्पस है systems of checks and balance को इंपोज करवाना। तो इस प्रकार से आप देखें तो ये प्रिंसिपल ऑफ अकाउंटेबिलिटी, तो जो एग्जीक्यूटिव की लेजिस्लेचर के प्रति अकाउंटेबिलिटी है वो अपहोल्ड करवाती है public accounts committee financial aspects में। तो pac को cag की हेल्प मिलती है क्योंकि एंड ऑफ द डे इनका काम है जो अकाउंट्स है उसमें अगर कोई धांधली हो रही है तो वो उजागर करना, लेकिन ये काम तो एक्सपर्ट का होता है, तो इसलिए cag एक एक्सपर्ट बॉडी है जो कि इन आम जर्नलिस्ट जो कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं इनको हेल्प करती है और इनको बताती है कि कहां पे कोई भी अगर उनको कोई भी लैक्यूने दिख रहा है तो वो जरूर इसको उजागर करती है इस प्रकार से। तो cag अगर आप देखें तो इनकी जो ऑडिट की रिपोर्ट होती है वो बहुत काम की होती है pac के लिए, तो इसीलिए cag को कहा जाता है friend, philosopher and guide to the pac, यानी public accounts committee. तो pac की अगर हम Composition की बात करें तो इसमें 22 मेंबर होते हैं जिनको एक साल के टर्म के लिए चुना जाता है। और कैसे चुना जाता है? Principle of proportional representation by means of single transferable vote के द्वारा। तो इसमें 15 मेंबर होते हैं लोकसभा से, 7 मेंबर होते हैं राज्यसभा से, जिनको हर साल चुना जाता है। तो जितनी भी पार्टी है पार्लियामेंट, जितने भी पार्टी हैं पार्लियामेंट में, लोकसभा राज्यसभा जितने भी सीट्स हैं और जितने भी पार्टी हैं उनको मेंबर्स को उसी रेशियो में चुना जाता है। तो हर पार्टी या ग्रुप हो सकता है कोई अलायंस हो, तो उनके जो रिप्रेजेंटेश-, रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उन सबको रिप्रेजेंटेशन मिलती है उसी प्रोपोर्शन में जितनी उनकी स्ट्रेंथ है दोनों हाउसेस को मिलाने के बाद। तो इस प्रकार से उनको चुना जाता है। तो जो चेयरपर्सन होते हैं pac के, वो स्पीकर के द्वारा चुने जाते हैं और लोकसभा के ही मेंबर होते हैं। और एक कन्वेंशन चली आ रही है 1967-68 के public accounts committee में पहली बार देखने मिली थी और ये तब से चली आ रही है कि जो pac के चेयरपर्सन होते हैं वो मेन अपोजिशन पार्टी से आते हैं। तो इस वक्त अगर आप देखें तो कौन है, श्री अधीर रंजन चौधरी जी हैं, जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस से आते हैं। तो मिनिस्टर कोई भी एलिजिबल नहीं है pac के मेंबर्स होने के लिए, क्योंकि public accounts committee का फंक्शन क्या है, वो फंक्शन है एग्जीक्यूटिव को फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स में अकाउंटेबल बनाना लेजिस्लेचर के प्रति। तो अगर वो खुद मिनिस्टर भी इसके मेंबर हो जाएंगे तो ये जो चेक्स एंड बैलेंस है वो इंपोज नहीं हो पाएगा। तो अगर हम pac के फंक्शनिंग को देखें तो इसके जो फंक्शंस हैं आप फॉलोइंग देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये अकाउंट्स को एग्जामिन करती है। तो जो भी अप्रोप्रिएशन ग्रांट्स दिए गए हैं जो भी पार्लियामेंट के द्वारा और जो government of india की एक्सपेंडिचर के लिए सरकार जितने पैसों का मीट करने वाली है एक्सपेंडिचर के लिए, तो उनके अकाउंट्स को एग्जामिन करती है public accounts committee. तो जो एनुअल फाइनेंशियल अकाउंट है government of india को और अन्य अकाउंट जो कि हाउस के सामने फाइनेंशियल अकाउंट्स प्लेस किए जा रहे हैं हाउस के सामने, उन सबको अगर committee चाहे तो वो उनको चाहे तो उनकी जो अकाउंटिंग हुई है उसको देख सकती है और उसमें कोई लूपहोल है तो उसको आइडेंटिफाई कर सकती है। इसके सिवा जो cag के रिपोर्ट्स आ रहे हैं, फिर वो चाहे appropriation accounts of the union government के लिए हो, तो उसको भी वो क्या कर सकती है, उसको भी वो चाहे तो एग्जामिन कर सकती है। इसके सिवा उसकी कोई भी कोई committee है वो चाहे तो अन्य audit reports of the cag जो कि रेवेन्यू रिसीप्ट पे आ रहे हैं, pac चाहे तो अन्य audit reports of cag on revenue receipt, expenditure, अन्य मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट के द्वारा जो भी खर्चे किए जा रहे हैं उन सबको भी एग्जामिन करने का काम pac का है। इसके सिवा जो ऑटोनोमस बॉडीज हैं उनके भी जो अकाउंट है उसको भी एग्जामिन कर सकती है। लेकिन ध्यान रखिएगा वो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के भी अकाउंट को एग्जामिन कर सकती है, लेकिन कुछ पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं जो कि committee ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स उसके अकाउंट को एग्जामिन करती है। तो उन पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के अकाउंट्स को, उन पीएसयू के अकाउंट्स को pac एग्जामिन नहीं करती है। तो याद रखिएगा ये एक्सेप्शन है, क्योंकि already public committee on public undertakings बनाई गई है जो कि उसको एग्जामिन कर रही है, तो pac उसको फिर नहीं करती है। तो जब ये किसी भी अकाउंट को एग्जामिन कर रही है, मैंने आपको लिस्ट दिया, इतने सारे अकाउंट्स बताए, cag के अकाउंट्स हैं, अन्य अकाउंट्स हैं जिनको ये एग्जामिन कर रही है, तो एग्जामिन करते टाइम किस बात को ध्यान रखना है, क्या-क्या वो देख सकती है pac, आइए उसको जानते हैं। तो while scrutinizing the appropriation account of government of india या cag के रिपोर्ट्स को, तो committee को क्या करना चाहिए? तो सबसे पहले तो वो ये एग्जामिन कर सकती है कि जो पैसे अकाउंट्स में दिए जा रहे हैं क्या वो लीगल तरीके से उस अकाउंट में गए हैं।
Number one, most of the time वो रहता ही है। इसके सिवा वो देखती है क्या इस अकाउंट से जो पैसे हैं जिस हेड में उनको खर्च करना था, जैस, जिसके लिए पार्लियामेंट ने पास किया था, जब बजट पास होता है उस वक्त जिस हेड में पास होना था क्या उसी हेड में पास हुआ। मान लीजिए एजुकेशन के लिए कुछ, मान लीजिए 10 करोड़ रुपए थे, कुछ एक नंबर मैं आपको ऐसे ही दे रहा हूं, 10 करोड़ रुपए थे, तो क्या वो 10 करोड़ के 10 करोड़ रुपए एजुकेशन में ही खर्च हुए या फिर उनको कहीं और ट्रांसफर कर दिया गया, तो ये देखती है। नंबर टू, जो एक्सपेंडिचर किया जा रहा है क्या उसकी अथॉरिटी इनके पास है या फिर बिना अथॉरिटी के भी वो एक्सपेंडिचर करवा दिया गया है, तो ये ऐसा तो नहीं हो रहा, तो इसको भी इंश्योर करवाती है। इसके सिवा मान लीजिए पैसे अगर एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफर करवाने थे, मान लीजिए डिफेंस सेक्टर में ज्यादा पैसा निकल चुका था और उसको ट्रांसफर करके हमें हेल्थ केयर में डलवाना था, कुछ कोविड जैसा टाइम हो गया, तो उसके लिए क्या किया जाएगा, तो रीअप्रोप्रिएशन करवाया जाता है। तो क्या वो रीअप्रोप्रिएशन जब किया गया तो जो रूल्स हैं, जो रूल्स बनाए गए हैं किसी भी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी द्वारा, क्या वो रूल्स को फुलफिल किया जा रहा है, क्या उस रूल में तो फॉलोइंग, उस रूल को फॉलो करने में तो कहीं कोई कमी नहीं रही, तो उसको भी PAC एग्जामिन करती है। इसके सिवा एक committee का बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि जो पैसे पार्लियामेंट ने, लेजिस्लेचर ने एग्जीक्यूटिव को दिए, क्या वो उसी डिमांड में खर्च किया जिस डिमांड में लेजिस्लेचर ने पास किया, यानी हेल्थ का जो पैसा था हेल्थ में ही खर्च किया, एजुकेशन का पैसा एजुकेशन में ही किया, डिफेंस का पैसा डिफेंस में ही किया, ये फॉलो किया गया है कि नहीं। लेकिन आप और एक चीज इंपॉर्टेंट है जो कि देखेंगे, तो जो committee की फंक्शन है वो फॉर्मेलिटी ऑफ एक्सपेंडिचर, अब तक हमने जो बात की ना, ये सब क्या थी, फॉर्मेलिटी की ही बात हो रही है। तो कागज में लिखा पढ़ी में सब कुछ मजबूती रखी जाती है, उसमें कभी कमी नहीं रहती है। तो committee अगर चाहे तो फॉर्मेलिटी के आगे भी बढ़ सकती है, वो ओवरसी कर सकती है कि क्या उस पैसे के खर्च करते टाइम विजडम को फॉलो किया गया है, फेथफुलनेस एंड इकोनॉमी को फॉलो किया गया कि नहीं। committee एग्जामिन करती है कि कोई लॉसेज हो रहे हैं, कोई नेगेटरी एक्सपेंडिचर है, कोई फाइनेंशियल इरेगुलरिटी है, तो उन सबको भी PAC ओवरसी करती है कि उसमें तो कोई कमी नहीं है। ऐसा तो नहीं हुआ कि कोई ias का जत्था गया यूरोप, यूरोप उनको भेजा गया कि जाओ जाके तुम वहां के हेल्थ केयर के मॉडल को पढ़ के आओ, और उसको पढ़ने में उन्होंने 150 करोड़ खर्च कर दिए। क्यों? हो सकता है कि वहां पे सब कोई गए जाके रिजॉर्ट विजॉर्ट में रह के आए, हो सकता है कोई मिनिस्टर्स गए हो, इस प्रकार से किए हो। तो ये क्या है, ये एक प्रकार का नेगेटरी एक्सपेंडिचर है जिसकी कोई जरूरत नहीं थी, जो कि बेकार खर्चा है। तो इस प्रकार के भी खर्चे को ओवरसी करती है, या फिर खर्चा करने में जो विजडम है, क्या वो विजडम को फॉलो किया जा रहा है, तो वो भी एग्जामिन करवाती है। तो ये सब भी ओवरसी करती है PAC.
इसके सिवा आप देखें तो ये cag के रिपोर्ट्स को स्क्रूटिनाइज करती है, जो रेवेन्यू रिसीट है उसके रिपोर्ट्स को स्क्रूटिनाइज करती है, government के टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन को भी स्क्रूटिनाइज करती है, क्योंकि रेवेन्यू रिसीट में जो पैसा आ रहा है कहां से आ रहा है, टैक्स से आ रहा है, तो टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन को भी ये ओवरसी करती है, इंश्योर करती है कि टैक्स पॉलिसीज में, टैक्स लॉज में कोई लूपहोल तो नहीं रह गया कि कहीं टैक्स इवेजन हो रहा हो, किसी प्रकार से ड्यूटीज को लेवी नहीं करवा पा रहे हो, मिसक्लासिफिकेशन हो जा रहा है या अंडर असेसमेंट हो जा रही है, प्रॉपरली असेस नहीं कर पा रहे कितना टैक्स आना है। तो इस प्रकार के अगर ये टैक्सेशन लॉज में लूपहोल्स आइडेंटिफाई करती है तो उसको भी रिकमेंड करती है एग्जीक्यूटिव को कि देखो हमको लगता है लॉज में ये सारे लूपहोल्स हैं, इसको ठीक करो। तो ये सारा काम किसका है, pac का है। तो दोस्तों ये जो आपको मैंने फंक्शनिंग बताई है, प्रॉपर डॉक्यूमेंट जो कि लोकसभा की साइट पे मिल रहा है pac की फंक्शनिंग, आपको मैंने एज it is वही बताई है, तो इससे ज्यादा उसमें भी नहीं दिया है, तो इतना आप जरूर मेंस के लिए याद रखिएगा। Limitations क्या है pac के? सबसे पहले तो दोस्तों ये पॉलिसी को ब्रॉडर सेंस में नहीं क्वेश्चन करती है, उससे ज्यादा कंसर्न भी नहीं रखती है। हो सकता है स्वच्छ भारत मिशन फॉलो किया जा रहा है तो वो क्वेश्चन कर सकती है कि स्वच्छ भारत मिशन में एडवर्टीजमेंट में इतना खर्चा क्यों किया गया। सरकार बोलेगी कि भाई बिहेवियरल चेंज करवाना था, इसके लिए जरूरी था इतना पैसा खर्च करवाना। तो हो सकता है कि ये ज्यादा जो पॉलिसी है उसे ब्रॉडर सेंस में ये कंसर्न ना हो, तो इसको बिग पिक्चर नहीं दिखती है, नंबर वन। नंबर टू, अगर आप देखें तो ये पोस्टमार्टम एग्जामिनेशन करती है, यानी जो खर्चा हो चुका है, खर्चा होने के बाद ये एग्जामिन करती है। खर्चा होने के पहले कुछ गलती होने वाली है, गलती होने के पहले नहीं रोक पाती है, होने के बाद इसको पता चलता है। इसके सिवा ये डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन में सरकार की इंटरवीन नहीं कर सकती है। इसके सिवा ये किसी डिपार्टमेंट को अगर उनको लगता है कि उस डिपार्टमेंट में खर्चा में कुछ, कुछ कहीं पे उनके स्क्रूटिनी में कोई पकड़ा गया कि कुछ कमी रह गई है, तो वो कमी पाने के बावजूद, पकड़ने के बावजूद, निकलवाने के बावजूद, पॉइंट आउट करने के बावजूद भी वो उस डिपार्टमेंट के पैसे को खर्च करने से उसे डिसअलाउ नहीं कर सकती, इतनी पावर उसको नहीं दी गई है। इसके सिवा जैसा मैंने आपको बताया टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन, फेथफुलनेस, विजडम, इन सब के लिए ये क्या कर सकती है, रिकमेंडेशन दे सकती है। पर ये रिकमेंडेशन क्या है, बस एडवाइजरी है, बाइंडिंग नहीं होती है। इसके सिवा ये कोई एग्जीक्यूटिव बॉडी नहीं है तो ऑर्डर भी इशू नहीं कर सकती है, सिर्फ ये रिपोर्ट पार्लियामेंट के सामने रख देती है और उसके बाद पार्लियामेंट में उसके ऊपर एक्शन हो सकता है, हल्ला हो सकता है और बहुत तो सरकार से सवाल उठाए जाए जा सकते हैं। एक एग्जाम्पल आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा जब pac के काम से सरकार पे बहुत ज्यादा सवाल उठाए गए थे, तो किसी रिपोर्ट के ही बेसिस पे pac ने सरकार से सवाल उठाए थे, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइम रहा था pac के पावर का, ठीक है।
तो आइए आज का सवाल देख लेते हैं। तो pac के संदर्भ में आपके समक्ष चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपसे पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा करेक्ट है। स्टेटमेंट वन, ये ऑडिट रिपोर्ट ऑफ cag को एग्जामिन करती है, ये सजेशंस देती है, जो सजेशंस दिए जा रहे हैं committee के द्वारा ये नेसेसरीली government के द्वारा एक्सेप्ट करने ही होंगे, ऐसा है क्या? स्टेटमेंट थ्री, ये इंश्योर करवाती है कि जो कैनन्स ऑफ फाइनेंशियल प्रॉपराइटी है उसको ऑब्जर्व किया जा रहा है। स्टेटमेंट फोर, ये committee नॉन पार्टीजन मैनर में फंक्शन करी, करी करती है। तो वन टू थ्री फोर आपको बताना है इनमें से क्या सही है। तो आई होप आप लोगों ने आंसर कर दिया है दोस्तों, तो आंसर कमेंट सेक्शन में डालें, तो नहीं किया तो जल्दी से पॉज दबाएं, आंसर करें। तो दोस्तों आंसर इज ए वन थ्री एंड फोर। स्टेटमेंट टू अगर आप देखें तो सजेशंस committee देती है, ये क्या है? नॉन बाइंडिंग है, बिल्कुल नॉन बाइंडिंग है, तो स्टेटमेंट टू गलत है, गलत है, गलत है। आंसर इज ए वन थ्री एंड फोर, बिल्कुल cag फ्रेंड फिलोसफर गाइड, तो वो जो रिपोर्ट है उसको, जो ऑडिट रिपोर्ट है उसी के द्वारा एग्जामिन करती है, बिल्कुल सही बात है। स्टेटमेंट थ्री अगर आप देखें तो फाइनेंशियल एस्पेक्ट में जो भी ये देखरेख रखती है कि उसमें कहीं धांधली ना हो रही हो, तो फाइनेंशियल प्रॉपराइटी किया जा रहा है उसको भी इंश्योर करवाती है। इसके सिवा committee अगर आप देखें तो नॉन पार्टीजियन मैनर में फंक्शन करती है, बिल्कुल pac इसीलिए क्लोज डोर फंक्शनिंग आप देखें तो रहती है, क्योंकि नॉन पार्टीजियन मैनर में इनको फंक्शन ये कर सकें, तो theoretically they have to work in a non partisan manner. तो आंसर इज ए वन थ्री एंड फोर। तो दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक जरूर करी कीजिएगा, एंड Unacademy जब भी आए तो यूज द कोड KC10, अपने दोस्तों के साथ भी इस कोड को शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को भी शेयर करें, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। एंड Unacademy के इस चैनल Pathfinder को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों आपको बताना चाहूंगा, जब आप कोड KC10 फॉर सब्सक्रिप्शन यूज करेंगे तो इससे आपको मेरी गाइडेंस मिलती है, हैंड होल्डिंग मिलती है एंड मेंटरशिप मिलती है। तो बस आप ये कोड इस्तेमाल करें, उसके बाद मुझसे संपर्क करें। तो जो गाइडेंस है that will cover all subjects of GS, essay and geography optional, and answer writing में भी आपको जो मदद चाहिए होगी वो मैं प्रोवाइड जरूर करूंगा। इसके सिवा आपको कहना चाहूंगा, प्राइस हाइक की तारीख तय हो चुकी है, नौ दिसंबर को होने वाली है, एनुअल प्राइस हाइक है, तो उसके पहले ये आइडियल टाइम है Unacademy सब्सक्रिप्शन लेने का। आपको फ्री थ्री मंथ्स एक्सटेंशन भी मिल रही है अगर आप अभी Unacademy सब्सक्रिप्शन लेते हैं। UPSC CSE combat है तो संडे को होने वाला है, चार करोड़ से ज्यादा की स्कॉलरशिप है, तो इसका फायदा उठाएं, एनरोल करें, use the code KC10। Free test series है, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इनका भी हिस्सा आप बन सकते हैं। इसके सिवा लोन के लिए भी हम आपको लोन भी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, फॉर्म फिल करें, KC10 कोड का इस्तेमाल करें और आपको लोन भी मिल जाएगी। इसके सिवा UPSC preparation में आइकनिक सब्सक्रिप्शन सबसे ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है, one to one live mentoring भी होती है, स्टडी प्लानर मिलता है, मेंस क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस भी मिलती है इसमें आपको। इसके सिवा दो साल की सब्सक्रिप्शन की प्लस की कॉस्ट है चौंसठ हजार आठ सौ रुपए, दो साल की आइकनिक सब्सक्रिप्शन की कीमत है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए और एक साल की ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की कीमत है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए। ये सारी कीमतें तब हैं जब आप कोड KC10 का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी वो कोड जिससे आपको मेंटरशिप भी मिलती है, गाइडेंस भी मेरी मिलती है। तो UPSC CSE बैचेस 8 तारीख से स्टार्ट होने वाले हैं, 8 दिसंबर। हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल तीनों में अवेलेबल है, एक साल दो साल दोनों ही बैचेस आपको देखने मिलेंगे, तो इनका हिस्सा जरूर बने। Thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.